नशा बढ़िया से बढ़िया आदमी को बर्बाद करके छोड़ता है।
आज के बाद से कंट्रोल में पिया करेंगे।
इस संवाद पर जिस तरह से पात्र और दर्शक एक साथ खिलखिलाकर हँसते हैं, यही सुंदरता कई वर्षों से हमारे फ़िल्मों या हमारे धारावाहिकों से कहीं गायब सी हो गई थी। हम असली इंडिया या असल भारत को दिखाने के दावे तो बहुत करते हैं, परंतु बहुत कम लोग होते हैं जो इस दावे को वास्तव में आत्मसात करते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊँगा कि कैसे पंचायत का द्वितीय संस्करण वामपंथी एजेंडे के विषैले वातावरण में किसी अमृत वर्षा से कम नहीं है। तो अविलंब आरंभ करते हैं। दीपक कुमार मिश्रा द्वारा निर्देशित एवं चंदन कुमार द्वारा रचित पंचायत अमेजॉन प्राइम वीडियो पर प्रसारित होने वाली वेब सीरीज़ का द्वितीय संस्करण है, जिसका प्रथम भाग अप्रैल 2020 में प्रसारित हो चुका था। कथा वहीं से प्रारंभ होती है जहाँ से प्रथम संस्करण में खत्म हुई थी, पानी की टंकी से। पंचायत सचिव अभिषेक त्रिपाठी फुलेरा ग्राम में अपना जीवन कैसे व्यतीत करते हैं और कैसे वे अपने जीवन के विभिन्न समस्याओं का निवारण फुलेरा में रहते हुए करके दिखाते हैं, पंचायत इसी के बारे में है। प्रथम संस्करण के प्रचंड लोकप्रियता को देखते हुए द्वितीय संस्करण से भी काफ़ी आशाएँ थी कि सामाजिक समस्याओं एवं ग्रामीण भारत की वास्तविकता को परिलक्षित करते हुए वह एक बार फिर ओटीटी पर अपनी अमिट छाप छोड़े और इसमें कोई संदेह नहीं है कि पंचायत ने इस क्षेत्र में पुनः झंडे गाड़े हैं। लेखन, अभिनय, निर्देशन, सिनेमाटोग्राफी, आप बस बोलते जाइए और पंचायत ने तो बस हर क्षेत्र में अपना गर्दा उड़ाया है। ये सीरीज़ आपको कई जगह गुदगुदाएगी, हंसाएगी, कई जगह झकझोरेगी भी और कुछ जगह तो आपको झिंझोड़ भी देगी, जहाँ आप निशब्द रह जाएँगे। यदि आप किसी सीरीज़ के चरित्रों के साथ ऐसे जुड़ जाओ कि उसके सुख आपके सुख हो और उसके दुख आपके दुख हो, तो समझ लीजिए कि इस सीरीज़ में दम तो है और पंचायत ने इस क्षेत्र में काफ़ी खूब काम किया है। चाहे मुख्य भूमिका में जितेंद्र कुमार हो या सहायक भूमिकाओं में रघुबीर यादव हो, चंदन रॉय, फैसल मलिक, सनविका, नीना गुप्ता, सुनीता राजभर, यहाँ तक कि दुर्गेश सिंह जैसे कलाकारों ने भी अपनी भूमिकाओं के साथ भरपूर न्याय किया है।
ये भी ठीक है।
परंतु यही एक बात नहीं है जो पंचायत को अन्य सीरीज़ से अलग करती है। एक और सेक्रेड गेम्स पाताल लोक जैसे सीरियल रहे हैं जो मनोरंजन बाद में और एजेंडा पहले ले आते हैं। ऐसी वेब सीरीज़ के कारण वामपंथियों को दम घोटू एजेंडावादी वेब सीरीज़ बनाने को मानो लाइसेंस मिल गया था, जहाँ वो कुछ भी एजेंडा चलाते थे और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर हमें उसे झेलना होता था।
परंतु वे भूल गए कि सोशल मीडिया के युग में झूठ ज़्यादा दिन तक टिकता नहीं। ऐसे में वामपंथी विष क्या खाक टिकता? आमतौर पर कोई भी सीरीज़ एक संस्करण से अधिक नहीं चल पाता है। परंतु टीवीएफ का प्रभाव तो देखिए, पहले गुल्लक और फिर पंचायत के ज़रिए उन्होंने सिद्ध कर दिया है कि यदि आप अपनी जनता को समझते हैं तो समझ जाइए कि आप अपने जनता की नब्ज को पकड़ने में सफल हुए हैं। ओटीटी शो के साथ अक्सर ये शिकायत रहती है कि या तो वे पर्याप्त मनोरंजन नहीं कर पाती है और अगर एक संस्करण में कमाल करती है तो दूसरे में पूरी तरह फुस हो जाती है। परंतु पंचायत की कथा ही अनोखी है। हर संस्करण में एक अलग रूप, एक अलग ही दृष्टिकोण देखने को मिलता है। पंचायत केवल एक सीरीज़ ही नहीं है, एक कथा एक बदलते भारत की, एक नए भारत की, जो आगे बढ़ना चाहता है, जो उड़ना चाहता है और अब रुकना नहीं चाहता।